आज मेरा मन हुआ कढ़ी पकौड़ा खाने का तो मैंने बनाया मारवाड़ का फेमस कढ़ी पकौड़ा। इसको मैंने बहुत ही आसान व सरल तरीके से बनाकर तैयार किया है। ये दिखने में जितना सुंदर है, उससे भी ज़्यादा खाने में टेस्टी व स्वादिष्ट है। इसकी रेसिपी बहुत ही आसान, एकदम सरल है। चलिए मैं आपको इसकी रेसिपी शेयर करता हूँ। सबसे पहले मैंने छाछ लिया। छाछ में मैंने आधा कटोरी बेसन ऐड किया। बेसन ऐड करने के बाद मैंने उस बेसन को उसके अंदर मिलाया, मिक्स किया, पेस्ट बनाया उसका। और अच्छे से इसको मिक्स करना है पूरे बेसन को। बेसन पूरा मिल जाना चाहिए। कुछ इस प्रकार बेसन मिलकर तैयार हो जाए तो हम उसकी कढ़ी बना सकते हैं। फिर उसमें ऐड करेंगे एक चम्मच हल्दी और एक चम्मच चिली फ्लेक्स, चिली मतलब लाल मिर्च और एक चम्मच नमक नमक अपने स्वाद अनुसार। और इस सबको हम मिक्स कर देंगे और इस कुछ इस प्रकार पेस्ट बनाकर एक साइड में रख देंगे। अब मैंने लिया एक प्याज और उस प्याज की की मैंने कटिंग। उस प्याज की मैंने एकदम बारीक बारीक कटिंग की है क्योंकि हम इसका लगाएँगे तड़का, इसलिए एकदम बारीक बारीक प्याज को कटिंग करना है कुछ इस प्रकार। प्याज कटिंग हो जाने के बाद हम कटिंग करेंगे हरी मिर्च तड़का लगाने के लिए। मैंने दो हरी मिर्च ली है और हरी मिर्चों को कुछ इस प्रकार कटिंग किया है एकदम बारीक बारीक। हरी मिर्च को भी एकदम बारीक कटिंग करना है और हम ये इसका तड़का लगाएँगे, इसमें कढ़ी और भी स्वादिष्ट बनेगी। सबसे पहले हम कढ़ी बनाएँगे, फिर हम लेंगे मंगोड़ी मतलब मोट की फली, और मोट की फली की एकदम बारीक बारीक कटिंग कर देंगे। एकदम बारीक बारीक कटिंग करके उसको हम तैयार करेंगे। मोट की फली से कढ़ी और भी ज़्यादा स्वादिष्ट बनती है। कुछ इस प्रकार कटिंग करके तैयार करेंगे। फिर मैंने गैस ऑन किया और उस पर एक कढ़ाई रखी। कढ़ाई में मैंने शुद्ध देसी घी ऐड किया और घी गर्म होने के बाद मैंने उसमें लगाया झोंका, उसमें एक चम्मच जीरा और एक चम्मच राई, और फिर मैंने उसको थोड़ी देर पका लिया, मतलब एक मिनट से कम। फिर मैंने उसमें ऐड किया कटिंग किए हुए बारीक प्याज, और इन बारीक प्याज को मैं एकदम ब्राउन कलर होने तक पकाऊंगा, कच्चे बिल्कुल नहीं रखना है। कढ़ी बनाने का एकदम आसान तरीका है ये। फिर उसमें ऐड की मैंने हरी मिर्च, और हरी मिर्च प्याज दोनों को मैंने थोड़ी देर पकाया, मतलब एक मिनट या दो मिनट। फिर ये दोनों पकने के बाद मैंने इसमें ऐड की मंगोड़ी, मतलब मोट की फली। जब ये प्याज और हरी मिर्च थोड़े से पक जाएंगे, फिर इसमें मैंने ऐड किया मंगोड़ी, मतलब मोट की फली। मोट की फली को हम थोड़ी देर पकाएंगे, मतलब एक दो मिनट तक। और जब ये सब पक जाएंगे तो हम इसमें ऐड करेंगे छाछ का पेस्ट, जिसकी हम बनाएंगे कढ़ी। ये पेस्ट ऐड करने के बाद हम एक पलटा लेंगे और उसकी सहायता से इसको हिलाएंगे ताकि ये छाछ फटे ना, और इसके अंदर उबाल आने तक इसको हिलाना है पलटे की सहायता से। और इसके अंदर मेरे हिसाब से 108 109 उबाल आने चाहिए, तभी कढ़ी शानदार बनती है। मेरा आइडिया ये बोलता है, जितना ज़्यादा ये उबलेगी उतनी शानदार व टेस्टी कढ़ी बनकर तैयार होगी। और कढ़ी का टेस्टी बनने का असली राज है उसको ज़्यादा देर तक उबलने दो। जितनी देर तक उबलेगी उतनी टेस्टी व स्वादिष्ट कढ़ी बनाई जाती है और बनकर तैयार होती है।
और कुछ इस प्रकार मेरी कढ़ी बनकर तैयार हो गई। मैंने ढक्कन दे के कढ़ी को रख दिया साइड में। अब मैं बनाऊंगा पकौड़े। तो मैंने पकौड़े बनाने के लिए सबसे पहले बेसन लिया और उसमें एक चम्मच नमक और एक चम्मच चिली फ्लेक्स मतलब लाल मिर्च और एक चम्मच हींग। हींग से बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगा। और आधा चम्मच, बहुत आधा चम्मच से भी थोड़ा मीठा सोडा, कुकिंग सोडा, और इसमें मैंने पानी ऐड किया और इसका बनाया मैंने पेस्ट पकौड़ा बनाने के लिए। इसका एकदम पतला पेस्ट नहीं बनाना है, इसका पेस्ट थोड़ा गाढ़ा रहना चाहिए, कुछ इस प्रकार। आप मैं आपको वो भी बताता हूँ वीडियो में। ये देखो आप, कुछ इस प्रकार इसका पेस्ट बनकर तैयार करना है हमको। एकदम पतला पेस्ट बनाकर नहीं रखना है, थोड़ा गाढ़ा। फिर मैंने गैस ऑन किया और उस पर एक बर्तन में मैंने तेल लिया, ऑयल, और उसको गर्म करने के लिए रख दिया। ऑयल गर्म होने के बाद मैंने उसको पकौड़े निकालने शुरू किए। जो बेसन का पेस्ट था उससे मैंने एक एक करके छोटे छोटे पकौड़े निकाल लिए और कुछ इस प्रकार मैंने सारे पकौड़े उस ऑयल में, तेल में पकौड़े मैंने निकाले, वो भी अपने हाथ की सहायता से। और फिर मैंने झारे की सहायता से उनको अलट पलट किया और उनको थोड़ी देर पकाया। ये एकदम हाई आंच पे मैंने पकाया है इनको। और ये देख सकते हो आप, पकौड़े एकदम शानदार वे गोल गोल बनकर तैयार हो गए हैं। फिर पकौड़े पकने के बाद मैंने इनको ऐड कर दिया कढ़ी में। कढ़ी में ऐड करने के बाद इनको थोड़ी देर रखना है हमें ढक्कन दे के, ताकि ये पूरा कढ़ी में मिक्स हो जाए। लेकिन पहले हम सारे पकौड़े बनाकर कढ़ी में ऐड करेंगे। तो मैंने कुछ इस प्रकार सारे पकौड़े निकाल कर कढ़ी में ऐड किए। ये देख सकते हो आप कितने शानदार वे टेस्टी पकौड़े हैं। ये आपको खाने के बाद पता चलेगा कि कितने टेस्टी है। और मैं आपके लिए खुद बनाऊंगा कभी अपने हाथों से हाथों से बनाकर आपके लिए भेजूंगा, आप लोग भी खाना। और ये देखो आप, शानदार वे टेस्टी पकौड़े हैं। और मैंने सारे पकौड़े इसी प्रकार एक एक करके निकाल कर कढ़ी में ऐड कर दिए हैं। और इसी प्रकार मेरी कढ़ी और पकौड़े तैयार हुए। और मैंने फिर इन पकौड़ों को मिक्स कर दिया कढ़ी के अंदर। और उन कढ़ी में मिक्स करने के बाद मैंने उन पर कटिंग किए हुए हरे धनिए ऐड किए। वो हरे धनिए सिर्फ डेकोरेशन के लिए, बाकी हरे धनियों से कोई स्वादिष्ट या टेस्ट नहीं बनती है। टेस्ट तो सिर्फ कढ़ी में और पकौड़ों में है। और कुछ इस प्रकार हमारे कढ़ी पकौड़े बनकर तैयार हुए। ये एक बॉल्स, ये एक कटोरा कढ़ी पकौड़ा आपके लिए। अभी मैं पार्सल कर रहा हूँ बहुत जल्दी। पहले आप लाइक कमेंट सब्सक्राइब करना, तभी ये आपको मैं पार्सल करूँगा। धन्यवाद, अपना ख्याल रखें, आपका दिन मंगल हो।